दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए डियाई हेल्थ एडवाईस यूट्यूब चैनल को और दवाईए इस बेल आइकन को हेल्थ वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों कि आप जानते हैं कि कई बार डियाबिटीज होने पर भी 10 साल तक इस बिमारी का पता भी नहीं चलता हर साल लाखों लोगों को डियाबिटीज हो जाता है क्यूंकि लोगों को इसके बारे में सही जानकारी नहीं होती अगर आपको कुछ बाते पता हो तो आप डियाबिटीज को होने से हमेशा के लिए रोक सकते हैं तो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए वीडियो में और आज हम देखेंगे डियाबिटीज के सबसे बड़े लक्षन या सिम्टम्स ये जानेंगे कि कब आपको अपनी बलड शुगर टेस्ट करवानी चाहिए और डियाबिटीज से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए दोस्तों डियाबिटीज तब होता है जब हमारे शरीर में बलड शुगर को कंट्रोल करने का कोई तरीका नहीं रह जाता और बलड शुगर बहुत जादा बढ़ने लग जाती है जादा बलड शुगर से खून गाड़ा हो जाता है जिससे हमारे शरीर के अंग अच्छे से काम नहीं करते और हार्ट अटेक होने का खत्रा भी बहुत बढ़ जाता है इसलिए हमारे शरीर में ज़्यादा शुगर को कंट्रोल करने के लिए एक हॉर्मोन बनता है जिसका नाम है इंसुलिन जब हमारा शरीर इंसुलिन नहीं बना पाता और शुगर बढ़ती जाती है तो उस बिमारी को हम कहते है टाइप वन डियाबिटीज ये बहुत ही कम लोगों को होता है और जब हमारा शरीर इंसुलिन हॉर्मोन को अच्छे से इस्तिमाल नहीं कर पाता तो उसे हम कहते है टाइप टू डियाबिटीज हर साल लाखों लोगों को type 2 diabetes हो जाता है और यही वो विमारी है जिसे होने से आप रोक सकते हैं तो दोस्तों अब देखते हैं कि diabetes के सबसे बड़े symptom क्या है और कब आपको अपनी blood sugar test करवानी चाहिए तो diabetes का सबसे पहला symptom है बार बार पेशाब जाना देखिए दोस्तों जब हमारे शरीर में sugar बढ़ जाती है और उसे control करने के लिए insulin नहीं होती तो हमारा शरीर उसे kidneys की मदश से शरीर से बाहर निकालने लग जाता है यानि आपकी kidneys जो हैं वो sugar को आपके शरीर से बाहर निकाल रही होती है और over time work कर रही होती है इससे kidneys पर भी बहुत जादा stress पढ़ता है और इसके साथ ही हमारे शरीर का बहुत जादा पानी भी इसमें इस्तिमाल हो जाता है और यहीं से देखते हैं दोस्तों अब दूसरा symptom क्योंकि हमारे शरीर का जादा तर पानी जो है वो पेशाब के रास्ते बाहर निकल रहा होता है इसलिए हमें प्यास भी बहुत जादा लगती है और diabetes होने पर हमारा मूँ भी बहुत सूखा रहता है और इसी कड़ी में देखते हैं तीसरा symptom और तीसरा symptom यह है कि जब पेशाब में बलड शुगर बढ़ जाती है तो उससे वेक्टेरिया भी बढ़ जाते है और पेशाब की जगा पर infection होना या खारिश होने जैसी समस्य हो जाती है अब क्योंकि खूमने वेक्टेरिया जादा होते हैं इसलिए अगर आपको कोई चोट लग जाये तो वो चोट भी असानी से ठीक नहीं होती इसके साथ ही blood sugar बढ़ने से हमारी आँखों का lens भी धुनला हो जाता है जिससे हमारा vision भी धुनला हो जाता है यानि हमें धुनला दिखाई देता है diabetes का अगला लक्षन है बहुत जादा ठकान महसूस करना देखिए दोस्तों हमारी blood sugar से ही हमें काम करने की energy मिलती है तो अगर आप blood sugar को इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे तो आपको बहुत कमजोर और ठका हुआ महसूस होगा तो बहुत जादा कमजोरी ये ठकान महसूस होना भी diabetes का एक लक्षन हो सकता है तो दोस्तों अगर आपको इन में से कोई भी लक्षन ये symptom देखने को मिल रहा है तो आप अपनी blood sugar की जाँच जरूर करवाएं क्योंकि ये type 2 diabetes की शरुआत हो सकती है तो अब देखते हैं कि type 2 diabetes आखिर होता क्यों है और कैसे आप इसे रोक सकते हैं देखिए दोस्तों जब लंबे समय तक हम गलत खान पान से बार बार blood sugar को बढ़ाते रहते हैं और हमारा शरीर उसे कम करने की कोशिश करता रहता है तो कई बार एक condition पैदा हो जाती है जिसे हम कहते है insulin resistance जिससे हमारा शरीर insulin का अच्छे से इस्तेमाल नहीं कर पाता और sugar बढ़ने लग जाती है इसी condition को हम type 2 diabetes कहते हैं और यही कारण है type 2 diabetes का दोस्तों अब देखते हैं कि जो भी मैंने diabetes के लक्षन आपको बताए अगर इन में से कोई लक्षन आपको दिखाई दे रहा है या फिर आप ये चाहते हैं कि future में कभी भी आपको diabetes ना हो तब आपको क्या करना है तो सबसे पहली चीज जो आपको करनी है वो है breakfast में थोड़ा सा बदलाव और आपको breakfast में instant oats या white bread नहीं खानी है जो भी टीवी पर आप advertisement देखते हैं oats की वो instant oats होते हैं जो कि सहत के लिए बिलकुल भी अच्छे नहीं होते इसके साथ ही white bread भी आप बिलकुल ना खाएं क्योंकि ये जो चीजे हैं इसमें carbohydrate जो है वो काफी processed form में होता है यानि उससे आपकी blood sugar जादा बढ़ती है आपको जो oats इस्तिमाल करने हैं वो oats हैं rolled oats या फिस steel cut oats तो ये oats आपको Amazon ते मिल जाएंगे तो इस वीडियो के description में rolled oats का link है अगर आप चाहें तो उने खरीज सकते हैं तो आप यही oats इस्तिमाल करें अगर आप oats नहीं खाना चाते तो आप रोटी भी खा सकते हैं लेकिन instant oats या white bread का breakfast में इस्तिमाल ना करें जाएंगे लिगवे वे उने तो एक रहता बर में खाना है तो इस तरह के चीजें आप डिनर में ना खाएं तो अच्छा है डिनर में सलात खाएंं अंकुरे दाले क्वा अंड़ा खाएं लिकिन आप ना क्वाएंगे लेकिन रियों कर्पोई that द्थिनर खाएंगे घर पे बना रहे हैं, दोनों तरह के fruit juice सहथ के लिए बिल्कुल अच्छे नहीं है, आपको fruit पूरा खाना चाहिए, juice जो है वो ज़्यादा शूगर से भरा हुआ होता है और उसमें nutrition बहुत कम होता है, तो juice का इस्तिमाल कम से कम करें और fruit पूरा खाएं, इसके अलावा दोस्तो diabetes से बशने के लिए एक सबसे ज़दा important tip ये है कि अपनी diet को और ज़दा balance करें, इंडिया में हम लोग carbohydrate जैसे की रोटी और चावल बहुत ज़दा खाते हैं, और दूसरी चीजे जैसे सबजी, दाल और सलाथ बहुत ही कम खाते हैं, जिससे हमारी blood sugar बढ़ती ही जाती है, इस सही quantity में खाएं, बहुत जादा ना खाएं, इसके लाबा fast food की quantity भी घटाने की कोशिश करें, अगर आप अपनी diet को balance करेंगे, यानि carbohydrate को control में रखेंगे, और protein और fat को सही मातरा में लेंगे, fiber जादा लेंगे, पानी सही मातरा में पिएंगे, तो आपकी blood sugar कभी नहीं बढ़ होने के chances बहुत बहुत घट जाएंगे, तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, जरूर इसे like करें, अपने friends और family के साथ share करें, और ऐसे वीडियो के लिए subscribe जरूर करें, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद